हेलो वेलकम बैक, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Golden Bizz की इस खास वीडियो में। जी हाँ, सोने और चांदी की कीमतों को लेकर बड़ी खबर है। आपको बता दें कि साल 2020 में सोने और चांदी की कीमतों ने कई बड़े रिकॉर्ड तोड़ दिए। चांदी ने अब तक 9 साल का बड़ा रिकॉर्ड तोड़ दिया। चांदी की कीमतों में बम्पर तेजी देखी जा रही है। लेकिन ऐसे में अगर आप भी सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट का इंतजार कर रहे हो तो यहाँ पर आपके लिए बड़ी अच्छी खबर है। वही सोने और चांदी की कीमतों में भारी उठापटक देखने के बाद कई लोगों के मन में सवाल होगा कि क्या सोने का भाव सस्ता होगा, आने वाले दिनों में सोने की कीमतों में गिरावट आएगी या फिर दोनों कीमती धातु में भारी तेजी देखी जाएगी। जी हाँ, ऐसे सवालों को लेकर कमोडिटी बाजार के कारोबारियों ने बड़ी अच्छी खबर दे दी है। लेकिन इसी के साथ में पुराने सोने और चांदी को बेचने को लेकर बड़ी खबर है। यहाँ पर खबर है कि पुरानी गोल्ड ज्वेलरी बेचने पर भी लग सकता है जीएसटी का झटका। जी हाँ, भारत में ज्यादातर सोने और चांदी की खरीदारी त्योहारी सीजन और शादी ब्याह में होती है। ज्यादातर भारतीय सोने को बेहतर निवेश के तौर पर ही खरीदते हैं ताकि जरूरत के समय में सोने को बेच सके। हालांकि सोने से ज्यादा मुनाफा नहीं मिलता, लेकिन सेफ इन्वेस्टमेंट के तौर पर ज्यादातर भारतीय सोने और चांदी की खरीदारी करते ही है। वही सोने और चांदी की खरीदारी करने वालों के लिए झटका देने वाली खबर है। अगर आप भी सोने और चांदी की खरीदारी करने जा रहे हो या आप अपने पुराने सोने को बेचना चाहते हो तो यहाँ पर आपके लिए बड़ी खबर है। दरअसल खबर ये है कि जल्द ही सरकार सोने और चांदी की ज्वेलरी को बेचने पर जीएसटी लगा सकती है। हालांकि आपको बता दें कि अगर आप सोने और चांदी की ज्वेलरी खरीदते हो तब आपको जीएसटी देना ही पड़ता है, लेकिन अब सोने को बेचते वक्त भी जीएसटी लग सकता है। दरअसल पुराने सोने या गोल्ड की ज्वेलरी को बेचने पर भी तीन फीसदी का वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी चुकाना पड़ सकता है। जीएसटी की अगली काउंसिल में इसका फैसला भी हो सकता है। और ये कोई फर्जी खबर नहीं, बल्कि केरल के वित्त मंत्री थॉमस इसाक ने जानकारी दी है। थॉमस इसाक ने बताया कि हाल ही में राज्यों के वित्त मंत्रियों के समूह में पुराने सोने और आभूषण की बिक्री पर तीन फीसदी का वस्तु एवं सेवा कर यानी कि जीएसटी लगाने के प्रस्ताव पर लगभग सहमति बनी हुई है। वहीं सरकारी न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक इस मंत्री समूह में केरल, बिहार, गुजरात, पंजाब, कर्नाटक और पश्चिम बंगाल के वित्त मंत्री शामिल है। वहीं केरल के मंत्री ने बताया कि यह तय किया जाएगा कि पुराने सोने की बिक्री पर तीन फीसदी का जीएसटी आरसीएम यानी कि रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म के द्वारा लगाए जाए। उनका कहना है कि अब कमेटी के अधिकारी इसके तौर तरीके और नियमों के बारे में विचार करेगी। यानी कि सीधी सी भाषा में समझे तो नई व्यवस्था लागू होने के बाद अगर कोई ज्वेलर पुराने आभूषण आपसे खरीदता है तो वह रिवर्स शुल्क के रूप में तीन फीसदी जीएसटी आपसे वसूल करेगा। वही आंकड़ों के मुताबिक आप एक लाख रुपए की पुराने आभूषण बेचते हो तो जीएसटी के रूप में तीन हजार रुपए काट लिए जाएंगे। हालांकि इस प्रस्ताव को जीएसटी काउंसिल की बैठक में रखा जाएगा और सारे नियमों के साथ ही इसे मंजूरी मिलेगी। लेकिन ऐसे में आपकी क्या राय है, क्या सोने की ज्वेलरी बेचने पर भी जीएसटी लगना चाहिए या नहीं? क्या ये नियम पूरे देश में लागू होना चाहिए? इसके ऊपर आपकी क्या राय है, नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए तो सोने और चांदी की कीमतों को लेकर भी बड़ी खबर है कि सोने और चांदी की कीमतों में आ सकती है भारी गिरावट, जानिए निवेशकों की क्या है राय। जी हाँ, संकट के दौर में पिछले कई महीनों से लगातार दोनों कीमती धातु में भारी तेजी देखी जा रही है। ऐसे में सोने और चांदी की खरीदारी करने वालों के लिए अच्छी खबर है। आपको बता दें कि लगातार अंतर्राष्ट्रीय भाषा में सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट जारी है। वही अंतर्राष्ट्रीय भाषा में गिरावट का कारण कारोबारियों ने रूस की वैक्सीन को बताया। आपको बता दें कि रूस ने दुनिया की पहली सफल वैक्सीन बना दी है और इतना ही नहीं बल्कि रूस ने इस वैक्सीन का प्रोडक्शन जोरों शोरों से शुरू भी कर दिया है। हाल ही में रूस को एक अरब डोज का ऑर्डर भी मिल चुका है। इससे सरापा भाषा में हलचल मची हुई है। एशियाई शेयर भाषा में तेजी भी देखी गई है। सोने और चांदी की कीमतों में कमी आने की एक वजह अमेरिकी सहित भारत में एक और आर्थिक पैकेज की चर्चा भी है। इससे सोने और चांदी की कीमतों पर दबाव बढ़ा है। दुनिया भर के शेयर बाजारों पर निवेशकों का भरोसा बढ़ा है। वहीं सोने और चांदी की कीमतों में खरीदारी करने वालों को निवेशकों ने अभी सोने में फिलहाल खरीदारी से बचने को कहा है। सोने में लगातार तेजी के बाद बिकवाली देखने को मिल सकती है। सोने का भाव वापस से पचास हजार के नीचे पहुंच सकता है। वहीं चांदी का भाव साठ हजार के निचले स्तर तक पहुंचने की संभावना जताई है। हालांकि कारोबारियों ने आने वाले समय में दोनों कीमती धातु में तेजी के संकेत दिए हैं। वहीं जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट के मुताबिक अगले दो साल में सोना सत्तर हजार रुपए के पार पहुंच सकता है। विशेषज्ञों का कहना है कि संकट खत्म होने के बाद भी दुनिया का आर्थिक संकट तुरंत खत्म होने वाला नहीं है, लेकिन अगर सरकार चाहे तो शादी के लिए सोने की खरीदारी में मदद कर सकती है। सरकार शादी ब्याह के लिए कोई सरकारी योजना बनाए जिससे कि आम आदमी का परिवार कम कीमत में सोना खरीद सके।
तो देश की आम जनता की काफी मदद हो सकती है। अगर आप भी ऐसा ही मानते हो कि ऐसी कोई योजना आनी चाहिए तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। इसी के साथ में रोजाना सोने और चांदी और काम की बड़ी खबरों को जानने के लिए Golden Bizz से जुड़े रहे। चलिए तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।